मैं उत्तर प्रदेश में काम कर रही थी, एक महले के अंदर चली गई, एक महिला मिली, चूले पे खाना पका रही थी, मैंने पूछा ग्यास सिलिंडर है, का है दीदी खाली पड़ा है, मैंने का भर सकती हो, एक यह नहीं भर सकती, पैसे नहीं है, मैंने का घर पे काम कौन करत उसने का कोई नहीं करता रोजगार नहीं मिलते आज कल मैंने का कमाती कैसी हो कैसे हो तो उसने का थोड़ी बहुत कांच की चूड़ियां थी उनको वह जोड़ जोड़ के वह कमा लेती थी थोड़ा बहुत मैंने बैपने कि महल्य की परिष्थितियां है उसने कहा दीदी بिजली के खंब में है, बिजली नहीं आती पानी की तूटी है, पानी नहीं आता सड़क को आपने देखी होगी, खराब पड़ी हुई है तो मैंने कहा वोट किसको दोगी? किसी विधायक को दोगी क्या कहा उसने मैं इसी को दूंगी मैंने कहा रहे वा अभी तो तुम कह रही थी कि पानी नहीं है, बिजली नहीं है, सडक नहीं है, रोज़गार नहीं है कमा नहीं पा रही हो तो इसको क्यों वोट दोगी इसने क्या किया है तुम्हारे लिए तो वो धर्म की बाते करने लग गई जाती की बात करने लग गई तो तब की राजनीती और आज की राजनीती में बहुत फरक है और फरक क्या रहा है जनता जागरुक तब भी थी जनता जागरुक अब भी है लेकिन अब जन्ता के जजबातों का इस्तमाल हो रहा है धर्म की बाते होती हैं जाती की बाते होती है और इसमें इनका राजनीतिक इस्तमाल होता है और इनका राजनीतिक इस्तमाल इसलिए होता है क्योंकि जब आपका ध्यान उस तरफ होता है जहां आपके जजबात है, आपका धर्म है, आपकी जाती की बात है तो आप नहीं पूछेंगे कि मेरी सड़क तुमने ठीक क्यों नहीं की तो आप नहीं पूछेंगे कि मेरे लिए पानी क्यों नहीं आ रहा है यहां तूटी में पानी क्यों नहीं आ रहा है तो आप नहीं पूछेंगे कि मेरे पती के लिए मेरे लिए आपने रोजगार क्यों नहीं दिलवाया और ये एक साजिस है एक बहुत बड़ी राजनीतिक साजिस है जिसे आप सब का ध्यान बढ़काया जाएगा ताकि आप सही सवाल नहीं ठाप एंगे